तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मार्केट के अंदर मौजूद सभी आईपीओ के GMP प्राइस के बारे में हम लोग जानने वाले हैं। GMP प्राइस की मदद से हम लोग ये भी कैलकुलेशंस करने की कोशिश करेंगे कि अगर आपको इन आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट मिल जाती है तो आपको एक लॉट की मदद से कितना प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों मैं आपको सभी आईपीओ के GMP प्राइस के बारे में बताऊं, अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को भी लाइक कर दें ताकि फ्यूचर्स में ऐसे वीडियो आपको मिलते रहें। तो किसी भी आईपीओ का GMP चेक करने के लिए आपको गूगल में आना, then यहाँ पे सर्च कर लेना है money mint idea dot com. आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। जैसे ही आप इस वेबसाइट के ऊपर आएंगे आपको यहाँ पे GMP के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप GMP के ऊपर क्लिक करेंगे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको सभी आईपीओ का GMP प्राइस शो कर दिया जाएगा। पहली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर यूनाइटेड कोट फेब हमको देखने को मिलता है। तेरह जून से लेकर उन्नीस जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज के डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस बारह रुपए चल रहा है। सत्तर रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। चौबीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर चौबीस हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो बयासी रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर जीपीएस सोलार्स हमको देखने को मिल जाता है। चौदह जून से लेके उन्नीस जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इसका GMP प्राइस एक सौ छाछठ रुपए चल रहा है। चौरानवे रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया था। एक लॉट के अंदर आपको बारह सौ शेयर मिलेंगे। चौबीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में पर लॉट के अंदर एक लाख निन्यानवे हजार दो सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो दो सौ साठ रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें गेम्स इनवेरियो हमको देखने को मिलता है। ये आईपीओ उन्नीस जून से लेकर इक्कीस जून के बीच ओपन रहने वाला है। आज के डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस बहत्तर रुपए चल रहा है। पिचहत्तर रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको सोलह सौ शेयर मिलेंगे। छब्बीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में पर लॉट के अंदर एक लाख पंद्रह हजार दो सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो एक सौ सैंतालीस रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर DEE Development हमको देखने को मिल जाता है। ये एक मेन लाइन कैटेगरी का आईपीओ है। आज के डेट में ये आईपीओ क्लोज हो चुका है। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग इसका सब्सक्रिप्शन डाटा, इस आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट के क्या चांसेस बन सकते हैं उसके बारे में भी हम लोग जानने वाले हैं। इस आईपीओ की ओपनिंग डेट की बात करें तो उन्नीस जून से लेकर इक्कीस जून के बीच आईपीओ ओपन हुआ था। आज के डेट में नब्बे रुपए इसका GMP प्राइस दिखा रहा है। दो सौ तीन रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया था। एक लॉट के अंदर आपको तिहत्तर शेयर मिले होंगे। छब्बीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में GMP के हिसाब से पर लॉट के अंदर छह हजार पांच सौ सत्तर रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो दो सौ तिहत्तर रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो फॉल्कॉन टेक्नो प्रोजेक्ट इंडिया हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ उन्नीस जून से लेकर इक्कीस जून के बीच ओपन हुआ था। आज के डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस ग्यारह रुपए चल रहा है। बानवे रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया था। एक लॉट के अंदर आपको बारह सौ शेयर मिले होंगे। छब्बीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में GMP के हिसाब से तेरह हजार दो दो सौ का पर लॉट के अंदर प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ तीन रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो डोरलेस टॉप सरफेस हमको देखने को मिल जाता है। उन्नीस जून से लेकर इक्कीस जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। इस आईपीओ का GMP प्राइस साठ रुपए रखा गया है, अड़सठ रुपए इसका प्राइस बैंड है। एक लॉट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। छब्बीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर एक लाख छत्तीस हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो एक सौ अट्ठाईस रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर Akme Fintrade आपको देखने को मिल जाएगा। उन्नीस जून से लेकर इक्कीस जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इसका GMP प्राइस बत्तीस रुपए चल रहा है, एक सौ बीस रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया था। एक लॉट के अंदर आपको एक सौ पच्चीस शेयर मिलेंगे। छब्बीस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगर GMP के हिसाब से इसका कैलकुलेशन करें तो एक लॉट के अंदर आपको चार हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें एक सौ बावन रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर स्टैनली लाइफ स्टाइल हमको देखने को मिल जाता है। इक्कीस जून से लेकर पच्चीस जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज के डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस एक सौ चौसठ रुपए चल रहा है। इस आईपीओ का प्राइस बैंड तीन सौ उनसत्तर रुपए रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको चालीस शेयर मिलेंगे। अट्ठाईस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में अगर GMP के हिसाब से कैलकुलेशंस करें तो छह हजार पांच सौ साठ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो पांच सौ तैंतीस रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो मेडिकम ऑर्गेनिक्स हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ इक्कीस जून से लेकर पच्चीस जून के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस बावन रुपए चल रहा है, चौंतीस रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको चार हजार शेयर मिलेंगे। अट्ठाईस जून को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में GMP के हिसाब से एक लॉट के अंदर दो लाख आठ हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो छियासी रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो सिविलिक पावर हमको देखने को मिलता है। चौबीस जून से लेकर छब्बीस जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस एक सौ चौवन रुपए चल रहा है। इसका प्राइस बैंड सौ रुपए रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको बारह सौ शेयर मिलेंगे। एक जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर दो लाख छह हजार चार सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो दो सौ चौवन रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो मासन इंफ्राटेक हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ चौबीस जून से लेकर छब्बीस जून को ओपन रहने वाला है। अभी की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस जीरो चल रहा है, चौसठ रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। एक जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में GMP के हिसाब से जीरो प्रॉफिट है। Then estimated listing price अभी की डेट में साठ रुपए से लेकर चौसठ रुपए के बीच हो सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर सिल्वन बोर्ड हमको देखने को मिल जाता है। 24 जून से लेकर 26 जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस सोलह रुपए चल रहा है, पचपन रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको 2000 शेयर मिलेंगे। एक जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर चौंतीस हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो बहत्तर रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो विसामन ग्लोबल सेल्स हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ 24 जून से लेकर 26 जून के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में GMP प्राइस जीरो चल रहा है, तिरालीस रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको तीन हजार शेयर मिलेंगे। एक जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। GMP के हिसाब से प्रॉफिट जीरो है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस चालीस रुपए से लेकर तिरालीस रुपए के बीच रहने वाला है। अगली कंपनी की बात करें तो अलाइड बिल्डर एंड डिस्टिलेटर्स हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ 24 जून से लेकर 26 जून के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस सत्तर रुपए चल रहा है, दो सौ इक्यासी रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। तिरपन शेयर आपको एक लोट के अंदर मिल जाएंगे। एक जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में GMP के हिसाब से देखें तो पर लॉट के अंदर तीन हजार सात सौ दस रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तीन सौ इक्यावन रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो एको ग्लोबल सर्विस हमको देखने को मिल जाता है। 25 जून से लेकर 27 जून के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। इस आईपीओ का GMP प्राइस सत्रह रुपए चल रहा है, सतहत्तर रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको 1600 शेयर मिलेंगे। 2 जून को यह आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में एक लॉट के अंदर सत्ताईस हजार दो सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो चौरानवे रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो पेट्रो कार्बन एंड केमिकल्स हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ 25 जून से लेकर 27 जून के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस सौ रुपए चल रहा है, एक सौ इकहत्तर रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको 800 शेयर मिलेंगे। 2 जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर देखें तो अस्सी हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। Then estimated listing price की बात करें तो दो सौ इकहत्तर रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो वज्र आयरन एंड स्टील हमको देखने को मिल जाएगा। ये आईपीओ 26 जून से लेकर 28 जून के बीच ओपन रहने वाला है। आज के डेट में इसका GMP प्राइस बाईस रुपए चल रहा है, दो सौ सात रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको बहत्तर शेयर मिलेंगे। 3 जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में GMP के हिसाब से अगर कैलकुलेशन करें तो पर लॉट के अंदर एक हजार पांच सौ चौरासी रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो दो सौ उनतीस रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही दोस्तों जल्द आपको एक न्यू आईपीओ भी ओपन होते देखने को मिल सकता है। जैसे इसके GMP के अंदर कोई अपडेट आएगी तो हम इसके लिए आपके लिए डिटेल्स वीडियो बना देंगे। दोस्तों अभी हम उन आईपीओ की बात कर लेते हैं जो आज की डेट में क्लोज हुए हैं और अभी के टाइम में ओपन है। आपको किन आईपीओ के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए और जो आईपीओ क्लोज हो चुके उन आईपीओ के अंदर आपका अलॉटमेंट का चांस क्या रहने वाला है।
आईपीओ का सब्सक्रिप्शन देखने के लिए और अपना अलॉटमेंट चांस देखने के लिए आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन स्टेटस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल कर देना है। जैसे ही आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी के टाइम में Dindigul farms, Winny Immigration, Medicamen Organics, Stanley Lifestyle. तो अगर आप इस मेन लाइन कैटेगरी का सब्सक्रिप्शन देखेंगे तो काफी कम है। मेडिकनम का सब्सक्रिप्शन काफी अच्छा है। हमारा क्राइटेरिया भी कि 50% से जो आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हो जाए आपको उसके अंदर बिंदास इन्वेस्ट करना है। उसका GMP प्राइस अच्छा है तो आपको और इजी हो जाता है। तो हमारा ऐसा मानना है आप अगर एसएमई आईपीओ के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो इस आईपीओ के बारे में आपको जरूर से सोचना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए दिंडीगुल फार्म प्रोडक्ट हमको देखने को मिलता है। तो जब तक ये आईपीओ 50% से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब नहीं हो इस आईपीओ को अभी के लिए आप अवॉइड कर दीजिएगा। ऐसे ही आईपीओ 24 जून को क्लोज होने वाला है तो 24 जून तक आप वेट करिएगा। जैसे इसके अंदर 50% के अबव जाता है तो आप अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हैं। जिस भी आईपीओ के अंदर 50% के ओवर सब्सक्राइब जाएगा एसएमई कैटेगरी के अंदर, उस आईपीओ के अंदर आप अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हैं। अभी दोस्तों बात कर लेते हैं जिन लोगों ने उन आईपीओ के अंदर पैसा लगाया है जो आज के डेट में क्लोज हुए उन आईपीओ के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Akme fintech, D development, Dorlex, GEM Enviro और फाल्कॉन टेक्नो प्रोजेक्ट। तो इनके अंदर आपके अलॉटमेंट चांस चेक करने के लिए आपको मनी मिंट आइडिया के ऊपर विजिट करना होगा और यहाँ पे इस आईपीओ के ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जिस भी पोर्शन में आपने अप्लाई करा होगा, एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे रिटेल्स देख लेता हूँ। तो रिटेल्स पोर्शन के अंदर जो आपके अलॉटमेंट के चांसेस है वो 24 एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन को अलॉटमेंट मिल जाएगा और यहाँ पे लास्ट डे के अंदर इस आईपीओ को अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। अभी दोस्तों अगर आप इन आईपीओ के अलॉटमेंट चेक करना चाह रहे हैं तो वो आपको कैसे करना है, तो उसके लिए यहाँ पे देखिए अलॉटमेंट स्टेटस आपको देखने को मिलेगा, उस पेज के ऊपर क्लिक करना है। जिस भी आप आईपीओ का अलॉटमेंट चेक करना चाह रहे हैं उसके सामने वाले लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप जीपीएस सोलार का चेक करना चाह रहे हैं तो इस लिंक के ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। ऐसे आप मनी मिंट आइडिया की सिंगल वेबसाइट की मदद से आप मल्टीपल अपने काम कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है या कुछ चीजें आपको नहीं समझ आ रही तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा एक चंद रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।